हेलो एंड नमस्ते मेरे दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है। अगर आप में से किसी ने भी ये कभी भी सोचा हुआ था कि वो चाहता है कि एक CABIN CREW बन जाए, तो उसके लिए एक बहुत अच्छे से अपॉर्चुनिटी निकल के आई है। वो निकल के आई है AirIndia के अंदर। तो अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास किया हुआ है और ट्वेल्थ क्लास में आपके 50% मार्क्स हैं, आप किसी भी स्ट्रीम से हो, आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस स्ट्रीम से हो और ट्वेल्थ क्लास पास हो, ट्वेल्थ क्लास में 50% मार्क्स है, चाहे आप फ्रेशर्स हो या कोई और हायर डिग्री है, वो experience है, तो भी वो इस CABIN CREW जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। तो ये जॉब निकल के आई है AirIndia के अंदर। इसकी क्या डिटेल्स है, सारी डिटेल्स मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहुँचना कैसे है, क्या कैसे होगा, ये सब डिटेल्स मैं आपको यहीं पे एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले आपको सिंपल सा गूगल पे जाना है। जैसे ही आप गूगल पे जाएंगे तो आपको लिख देना है CABIN CREW in AirIndia। जैसे आप CABIN CREW AirIndia आप लिखेंगे, कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा AirIndiaCabinCrew का। तो जैसे आएगा आपको पहले वाले पे ही क्लिक करना है। तो जैसे आप पहले वाले पे क्लिक करेंगे इस टाइप का आपके सामने पेज दिखेगा। अब देखिए यहाँ पे ना जहां जहां पे भी ये जॉब ओपन हो रखी है वहां उस शहरों का भी इन्होंने यहाँ पे ये दे रखा है कि किन किन शहरों में ये जॉब अवेलेबल है। तो आपको करना क्या है, इन सबकी जो qualifications है वो सबकी सेम है, सबकी एक ही जैसी टर्म एंड कंडीशन है। आप जिस भी शहर से बिलोंग करते हैं आप अपने शहर का नाम देखिए और अपने शहर में interview की लोकेशन देखिए, जाके interview दे के आइए। क्योंकि इस, इस CABIN CREW के, CABIN CREW के लिए आपको ना ही कोई टेस्ट देना है, ना ही कोई रिटन एग्जाम देना है। सिंपल इसमें एक interview होने वाला है। अगर वो interview आप अपने शहर में ही जाके दीजिए, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो परमानेंटली आपकी जॉब लग जाएगी। तो आपको यहीं पे जाके देखना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि CABIN CREW female, walk in Mumbai twenty three जून को है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जॉब सिर्फ फीमेल्स के लिए है। अगर कोई मेल देख रहा है तो वो कृपया आगे ना देखे, ओनली फॉर फीमेल्स के लिए है। तो अब देखिए ये जो जॉब है मुंबई में वॉक इन interview होने वाला है 23 जून को CABIN CREW का, ठीक है। अगर आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो दिल्ली में जो interview होने वाला है 26 जून को होने वाला है। अगर आप बेंगलुरु से बिलोंग करते हैं तो बेंगलुरु में जो interview होने वाला है वो 22 जून को होने वाला है। तो जो भी आपका शहर है आप अपने शहर को यहाँ से सेलेक्ट कीजिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सारी डिटेल्स दे रखी है कि आपका कहाँ पे जाके interview, कौन से लोकेशन पे जाके interview होगा, वहां पे आप जाके interview दे दीजिए। ओनली interview होगा, उसके अलावा और कुछ नहीं होने वाला। तो मैं एक ओपन करके आपको एज अ डेमो करके दिखाता हूं। जैसे मान लीजिए CABIN CREW कोई दिल्ली का है, अब उसको कैसे क्या करना है, इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा CABIN CREW कब interview है, 26 जून को interview है। इसकी लोकेशन क्या है, गुरुग्राम। और ये जब जॉब डाली गई थी 19 जून को डाली गई थी, ठीक है। पोजीशन रहेगी आपकी CABIN CREW की रहेगी पोजीशन, लोकेशन आपकी दिल्ली है और डेट ऑफ प्रोसेस कितना है, 26 जून को। डेट ऑफ प्रोसेस मीन्स आपका interview 26 जून को होगा, ठीक है। किस मोड ऑफ रिक्रूटमेंट क्या है, वॉक इन interview है, आपको सिर्फ interview देना है जाके और कुछ नहीं करना है, ठीक है। लोकेशन आपकी दिल्ली है, डेट 26 जून है। interview की टाइमिंग क्या है, 9:30 से लेकर 10:30 पीएम तक रहेगा। और यहाँ पे वेन्यू क्या है, देखिए यहाँ पे 4 अरबिंदो मार्ग, opposite of IIT flower crossing, next to the Hauz Khas metro station है, यहीं पास में ही है, तो आप देख लेंगे दिल्ली में अगर रहते हैं तो, ठीक है। तो आप ऐसा मत सोचे कि जो दिल्ली में रहता है वही दिल्ली के लिए अप्लाई कर सकता है, कोई और शहर में भी रहते हो तो भी वो दिल्ली में आके interview दे सकता है। बट यही बात होगी कि आपको काफी डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा, तो प्रेफर आप यही कीजिए कि आप जिस शहर में रहते हैं उसी शहर में आप, अ, यहाँ पे देखिए, उस शहर में अगर interview होता है तो उस शहर में जाके आप interview को दीजिए, ठीक है। तो जॉब का ओवर, अ, जॉब का ओवरव्यू क्या होगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कैरी आउट सेफ्टी सिक्योरिटी, ये जॉब का ओवरव्यू रहेगा आपके लिए, आप यहाँ पे इसको पढ़ लेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको बता देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या करना है आपको, देखिए आपके पास तीन चीजें होनी जरूरी हैं। पहला, Indian national holding a current passport, आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड होना चाहिए। आप तभी अप्लाई कीजिए अगर ये तीनों चीजें हैं। अगर आपको तीनों चीजें आपके पास नहीं है तो प्लीज आप नई बनवाने के लिए अप्लाई कर लीजिए। Passport, PAN card, Aadhaar card तो सबके पास होगा, बस पासपोर्ट कुछ लोगों के पास होगा और कुछ के पास नहीं होगा। तो अगर नहीं है तो बनवाइए, अगर है तो आप interview के लिए अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो आप इस बात का ध्यान में रखेंगे। ये तीन चीज चाहिए, पासपोर्ट, पैन कार्ड और आधार कार्ड। अगला है आपकी जो उम्र होनी चाहिए, जो आपकी एज होनी चाहिए वो 18 से लेकर 27 ईयर्स तक ही होनी चाहिए। तो देख लीजिए, अगर आप फ्रेशर्स हैं, मान लीजिए आप अभी फ्रेशर्स हैं, आपने कभी, अ, CABIN CREW का काम नहीं किया हो, तो आपकी एज 18 से 27 के बीच में होनी चाहिए। और अगर आप experience है तो आपकी एज 35 तक चल सकती है, ठीक है। आप इस बात को ध्यान रखिए। मिनिमम एजुकेशन qualification जो रहेगी, आपने मिन-, कम से कम आपने 12th कंप्लीट किया होना चाहिए, ठीक है। आपकी जो qualification है वो 12th कंप्लीट होनी चाहिए और 12th क्लास में एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए। तो आप इस बात का ध्यान में रखेंगे। अगला जो क्राइटेरिया है वो मिनिमम हाइट रिक्वायर्ड जो आपकी होनी चाहिए वो 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। I hope आपको दिख नहीं रहा होगा। तो जो आपकी हाइट होनी चाहिए ना वो 155 सेंटीमीटर मिनिमम होनी चाहिए और आपका जो वेट होगा वो आपके हाइट के प्रपोर्शन, प्रपोर्शनेट होगा, ठीक है। जिस हिसाब से हाइट उस हिसाब से आपकी वेट होना चाहिए। ये है बीएमआई रेंज होता है, बॉडी मास इंडेक्स इसे बोलते हैं। तो ये, अ, फीमेल कैंडिडेट के लिए होता है 18 से लेके 22 के बीच में ही होना चाहिए, ठीक है। जिस हिसाब से हाइट उस हिसाब से आपका वेट होना चाहिए, ये इसका मतलब होता है। और आपको वेल ग्रूम्ड होना चाहिए, ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है। और कहता है no visible tattoo in a uniform, means uniform पहनने के बाद आपके शरीर पे कहीं भी विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, अगर ये है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप ये ध्यान में देखिए, आपको कहीं पे भी टैटू नहीं होना चाहिए यूनिफॉर्म पहनने के बाद, ठीक है। अगर कहीं दूसरी जगह है तो वो चल सकता है। अगला है, आपको फ्लुएंट होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी के अंदर, ठीक है। हिंदी आपको आनी चाहिए अच्छे से और इंग्लिश भी आनी चाहिए। साथ के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है आपका जो विजन होना चाहिए ना वो सिक्स बाई सिक्स का होना चाहिए। मींस अगर आपकी डिफेक्टिव आई से आप चश्मा पहनते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दूसरी बात यह भी है, मान लीजिए कोई चश्मा पहनता है और वो चाहता है कि वो अप्लाई कर दे, तो आपको लेंसेज पहन के काम करने होंगे। ये आप कर सकते हैं, अगर लेंस पहन के काम कर सकते हैं तो आप अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। अदरवाइज विजन आपका सिक्स बाई सिक्स का ही होना चाहिए। अब देखो ऑन the day means जब भी आप वहां पे जाएंगे interview के लिए, उन्होंने कहा है वेस्टर्न फॉर्मल्स चाहिए, तो आप याद रखिए जिस दिन आप interview देने जाएंगे वेस्टर्न फॉर्मल्स पहन के जाना। इसका मतलब यह है आप इंडियन जैसे सूट पहन के या कोई साड़ी पहन के जा रहा है वो नहीं जा सकते, आपको वेस्टर्न कपड़े पहन के जाने होंगे। कोई और सेलेक्ट कर लीजिएगा interview के दिन के लिए। अगला है please carry your updated resume on the day of, हाँ आपको अपना अब रिज्यूमे लेके जाना है, आपको अपना बायोडाटा लेके जाना होगा जिस दिन भी आप interview देने के लिए जाएंगे। अगर आप experience कैंडिडेट हैं तो आपको एससीपी की, एससीपी कार्ड आपको कैरी करना पड़ेगा। एससीपी कार्ड है, कार्ड क्या होता है वो जो experience हो उन्हें पता होता है, ठीक है। अगला है स्किल्स एंड एट्रीब्यूट्स, आपके स्किल्स क्या होनी चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ आपको warm and caring and empathetic होना चाहिए और मेंटेन डे, आपको डे टू डे नॉलेज पता होना चाहिए। ये सब लिखा हुआ है, ये नॉर्मल सी बातें हैं जो उनके तरफ से होना होता है, ठीक है। आपकी की responsibilities क्या है देख लीजिए। आप जब भी वहां पे जॉब में रहेंगे तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा, ये सारी चीजें लिखे हु-, लिखी हुई हैं। बोर्डिंग गेस्ट, ऑन बोर्डिंग, आपको पता है CABIN CREW क्या क्या करते हैं। अगर नहीं पता तो आप प्लीज गो थ्रू इट, आप इस यहाँ पे जाके एक एक चीजों को पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। अब जैसे ही मैंने बता दिया, qualification बता दिया है और, अ, interview के प्लेसेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जिस भी शहर में आप जाके देना चाहेंगे उस शहर का पर्टिकुलर आपको सिलेक्ट करना है, आप जाके दे पाएंगे, ठीक है। और लास्ट में यहाँ पे आना है और अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे, आपको सबसे पहले आप, अ, क्रिएट अकाउंट करेंगे, क्योंकि रजिस्टर नहीं है तो आपको एक क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा। फिर आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और ये सब डालना पड़ेगा, आपको अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा एंड क्रिएट अकाउंट करेंगे, उसके बाद आप अप्लाई कर पाएंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। तो आप इस बात का ध्यान में रखिए, क्योंकि मुझे अप्लाई करना नहीं है तो मैं, अ, पीछे चलता हूं। अब एक चीज का और ध्यान में रखिए, यहाँ पे देख लीजिए बहुत सारे शहरों का आया हुआ है, मैं एक एक करके देखिए। जो मुंबई में है, मुंबई में है वो 23 जून को उनका interview होगा, ठीक है। और जो दिल्ली में है 26 का, जो बेंगलुरु में 22 मीन्स कल ही उनका interview है। अहमदाबाद में अगर आप रहते हैं प्लीज नोट कीजिए, अगर आप अहमदाबाद में रहते हैं आपका 28 जून को है, आपके पास अभी टाइम है, आप अप्लाई कीजिए।
दिल्ली, ये देखिए दिल्ली का 19 जून को ओवर हो चुका है, आई थिंक इसका भी पुणे का भी 20 जून को ओवर हो सक हो गया है। और यहाँ पे आप हो सकता है कि ये नई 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 लोकेशंस की भी डालते रहें, नई नई और भी जगहों पे ये इंटरव्यू को कैरी करते रहें। तो आप इस विजिट, इसकी मैं वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप खुद भी वीडियो बनाने के बाद हो सकता है ये अपडेट करें तो आप खुद भी इसके वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। हो सकता है ये आपके शहर में रख के कोई इंटरव्यू ले रहे हो तो आप वहां पे इजीली इस इंटरव्यू को दे पाएंगे। ठीक है, अगर आता है फिर भी मैं आपको अपडेट करूंगा, बट फिर भी आप अपने साइट से भी इस चीज को रखिए कि आप वहां पे जाके चेक कर पाएं। ठीक है, ये सारी डिटेल्स हैं, एक बार समरी बता देता हूं। मिनिमम आपके ट्वेल्थ क्लास से होना होना है। अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पचास परसेंट से पास है, किसी भी स्ट्रीम से फर्क नहीं पड़ता, प्लीज आप अप्लाई कीजिए। आपको फीमेल होना जरूरी है, एटीन से लेकर ट्वेंटी सेवन के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। बस यही सब रिक्रूटमेंट उन्होंने मांगा है। और तीसरी चीज ये है, आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड होना चाहिए, तो आप इसे अप्लाई कर पाएंगे। और चौथी बात ये रहेगी कि आपके बॉडी पे कहीं भी टैटू नहीं होना चाहिए, मींस यूनिफॉर्म पहनने के बाद कहीं पे टैटू विजिबल नहीं होना चाहिए। छठी बात ये रहेगी कि आपको, अगर आपकी आई डिफेक्टिव है, आप चश्मा पहनते हैं, तो आप चश्मा पहन के तो कतई ये नहीं कर सकते इस जॉब को, तो इसीलिए आपको लेंसेज पहनना होगा। अगर लेंस पहन के कर सकते हैं तो आप अप्लाई कर दीजिए। ठीक है, सारी डिटेल्स मैंने बता दिया है और यही सब सारी डिटेल्स है, तो आप ये देख लीजिए और इसे अप्लाई कीजिए। और आपको अगर कुछ भी किसी भी तरीके का डाउट आता है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा। और इस वेबसाइट पे रेगुलरली आप विजिट करते रहिए, हो सकता है आपके शहर में दोबारा से ये इंटरव्यू को कंडक्ट कर रहे हों, तो आप अपने शहर में इंटरव्यू को दे पाएंगे, अदरवाइज आप दूर आएंगे जाएंगे, आपके लिए भी परेशानी होगी। ठीक है, तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं किसी और अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अगर चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं और अपने दोस्त को शेयर भी कर सकते हैं, तो आ, ये बेहतर होगा मेरे लिए भी। ठीक है, तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में।